यह है आपका अपना चैनल my portal. साथियों, आज हम बात कर रहे हैं शाला प्रबंधन समिति के गठन की, और ये गठन सत्र तेईस चौबीस और चौबीस पच्चीस के लिए किए जाना है। rajyashikshakendra के निर्देश के अनुसार शासकीय और शासन से अनुदान प्राप्त समस्त प्राथमिक और माध्यमिक शालाओं के लिए ये गठन किया जाना है। आइए देखते हैं rajyashikshakendra के पत्र को, और इसके साथ साथ ये भी देखेंगे कि निर्वाचन के लिए जो चौदह सदस्य हैं वो किस किस वर्ग से और कितने कितने होंगे, क्या इनका प्रतिशत है निकालने का। शाला प्रबंधन समिति के गठन के संबंध में जो rajyashikshakendra का पत्र है वो सत्रह आठ का है और पत्र क्रमांक है साठ पैंसठ। पत्र के माध्यम से कहा गया है कि सत्र तेईस चौबीस और चौबीस पच्चीस में प्रदेश की सभी शासकीय एवं शासन से अनुदान प्राप्त प्राथमिक और माध्यमिक शालाओं में छब्बीस आठ को शाला प्रबंधन समिति का गठन किया जाना है। गठन की समय सारणी कुछ इस तरह से है कि शाला के प्रधानाध्यापक प्रभारी शिक्षक द्वारा शाला प्रबंधन समिति की संरचना एवं गठन प्रक्रिया का वाचन करना। इसके लिए जो समय निर्धारित है वो दस बजे से दस बजकर तीस मिनट तक है। दूसरा, वंचित समूह और कमजोर वर्ग के बच्चों के नामांकन अनुपात में पालकों ऑब्लिक अभिभावकों की सदस्य संख्या की गणना कर शाला के नोटिस बोर्ड पर प्रदर्शित करना, और इसके लिए समय है दस बजकर तीस मिनट से ग्यारह बजे तक। इसके बाद पुरुष एवं महिला पालक अभिभावक सदस्यों का निर्वाचन, और इस निर्वाचन की प्रक्रिया के लिए समय निर्धारित है ग्यारह बजे से ग्यारह बजकर तीस मिनट तक। इसके बाद शिक्षक और अन्य सदस्यों का चयन, और इसके लिए ग्यारह बजकर तीस मिनट से ग्यारह बजकर चालीस मिनट तक। चयनित पुरुष एवं महिला पालक अभिभावक सदस्यों की एवं शिक्षक एवं अन्य सदस्यों के नाम नोटिस बोर्ड पर प्रदर्शित करना, और इसके लिए समय निर्धारित है ग्यारह बजकर चालीस मिनट से बारह बजे तक का। इसके बाद अध्यक्ष का निर्वाचन, उपाध्यक्ष का निर्वाचन और समिति के गठन की सूचना का समय भी निर्धारण किया गया है। अध्यक्ष के निर्वाचन के लिए दो बजे से दो बजकर बीस मिनट का, उपाध्यक्ष के निर्वाचन के लिए दो बजकर बीस मिनट से दो बजकर चालीस मिनट, और अंत में समिति के गठन की सूचना के लिए जो समय निर्धारित है वो है तीन बजे का। आगे चलने से पहले हम देख लेते हैं वंचित और कमजोर वर्ग का विवरण। वंचित समूह में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, वन भूमि के पट्टाधारी परिवार, विमुक्त जाति, निःशक्त बच्चे और एच I we ग्रस्त या प्रभावित बच्चे, इतनी कैटेगरी सम्मिलित की गई हैं। और कमजोर वर्ग में बी पी एल कार्ड, अंत्योदय कार्डधारी और अनाथ बच्चे। पत्र में आगे लिखा हुआ है कि कक्षा एक से दस, एक से बारह, छः से दस और छः से बारह तक संचालित एकीकृत शालाओं में शाला प्रबंधन, शाला प्रबंधन एवं विकास समितियों यानी एस एम डी सी का गठन पृथक से जारी निर्देश अनुसार किया जाएगा। एक दूरभाष नंबर भी दिया गया है जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। किसी भी तरह की जिज्ञासा के लिए यहाँ पर संपर्क किया जा सकता है। और ये पत्र जारी हुआ है संचालक महोदय का rajyashikshakendra भोपाल से। आगे चलते हैं। समिति के गठन के संबंध में जो निर्देश हैं वो कुछ इस तरह से हैं कि समिति के अट्ठारह सदस्यों में से चौदह सदस्य, जिनमें सात महिला सदस्य सम्मिलित हैं, स्कूल में नामांकित बच्चों के पालकों या अभिभावकों में से होंगे। शैक्षिक वर्ष के प्रारंभ में समिति का सदस्य सचिव उपनियम दो का के उपबंधों के अनुसार स्कूल के नामांकित वंचित समूह और कमजोर वर्ग से संबंधित बालकों के पालकों या अभिभावकों से चौदह सदस्यों को अनुपातिक रूप से नियत करेगा तथा समिति के सदस्य के रूप में सम्मिलित होने वाले पालकों या अभिभावकों की संख्या का वर्गीकरण स्कूल के सूचना पटल पर निम्नलिखित रीति में प्रदर्शित करेगा। यहाँ पर नामांकन के अनुपात में कितने वंचित समूह के पालक पुरुष, कितने वंचित समूह के पालक महिला, कितने कमजोर वर्ग के और कितने अन्य, इस तरह से जो चौदह सदस्य हैं उनको विभाजित किया जाएगा। इस तरह से जो भी एकल शाला है, चाहे वो एक से पाँच की हो या छः से आठ की हो। इसके बाद आगे लिखा हुआ है कि स्कूल समेकित यानी E P E S school है एक से आठ का, तो शाला प्रबंधन समिति के पालक सदस्यों में उनके प्राथमिक खंड यानी एक से पाँच और मिडिल खंड छः से आठ का समान प्रतिनिधित्व बनाए रखा जाए। इस प्रकार समेकित स्कूल के प्राथमिक खंड से सात सदस्यों को और मिडिल खंड से सात सदस्यों को वंचित समूह, कमजोर वर्ग और अन्य के अनुपातिक प्रतिनिधित्व का निर्धारण पृथक पृथक किया जाए। पत्र में बहुत विस्तृत निर्देश दिए गए हैं, आपको एक बार पूरा पत्र ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। पत्र एजुकेशन पोर्टल पर अपलोड है, इसके साथ साथ हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं और एक बार विस्तृत अक्षरशः पत्र को पढ़ेंगे, बहुत सारे कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे। परिशिष्ट एक में गठन की प्रक्रिया दी हुई है, आप इसको एक बार अच्छी तरह से पढ़ लीजिए। इसमें लिखा हुआ है कि प्रदेश के सभी शासकीय तथा शासन के अनुदान प्राप्त समस्त प्राथमिक यानी एक से पाँच, माध्यमिक छः से आठ और कक्षा एक से आठ की संयुक्त माध्यमिक शालाओं में शाला प्रबंधन समिति का गठन निम्नानुसार किया जाएगा और यहाँ पर संरचना भी दी गई है। परिशिष्ट एक के प्रश्न दो पर किस तरह से गणना की जाएगी इसका विवरण भी दिया गया है और इस गणना को हम एक उदाहरण से आपको बताते हैं। ये उदाहरण कक्षा एक से पाँच या छः से आठ यानी जो एकल शालाएं हैं उनके लिए है। मान लीजिए जिस विद्यालय में हम गणना कर रहे हैं उस विद्यालय का नामांकन एक सौ बावन है और इसमें वंचित समूह में बहत्तर बच्चे, कमजोर वर्ग में अड़तीस बच्चे और अन्य बयालीस बच्चे हैं। तो अब इन बच्चों में से इन वर्गों का प्रतिनिधित्व आपको निकालना पड़ेगा। प्रतिनिधित्व निकालने के लिए आपको नामांकन में दर्ज संख्या का भाग देना होगा और उसके बाद सौ का गुणा कर देंगे। जैसे आप यहाँ पर राइट साइड में नीचे देख पा रहे हैं, वंचित समूह का अगर हम निकालते हैं तो ऊपर बहत्तर लिखा है क्योंकि यहाँ पर वंचित समूह का नामांकन बहत्तर है। नीचे एक सौ बावन लिखा है, इसका मतलब कुल दर्ज संख्या एक सौ बावन है और इसमें जब सौ का गुणा करेंगे तो सैंतालीस दशमलव सैंतीस, इस तरह से ये प्रतिनिधित्व का प्रतिशत निकलता है। इस तरह से आप एक टेबल में वंचित समूह, कमजोर वर्ग और अन्य सभी का प्रतिनिधित्व यहाँ पर निकाल के लिख लीजिए। इसके बाद आगे चलते हैं। जब हमारा प्रतिनिधित्व निकल जाए, चूँकि हमें चौदह सदस्यों का चयन करना है, इसलिए आपको एक फॉर्मूला और उपयोग करना पड़ेगा।
जो भी प्रतिशत है उसमें आप चौदह का गुणा कर दीजिए और सौ का भाग दे दीजिए। इस तरह से जो भी संख्या आएगी उस वर्ग के सदस्यों की संख्या आएगी। उदाहरण के स्वरूप सैंतालीस दशमलव सैंतीस गुणे चौदह भागे सौ किया तो यहाँ पे आप देख रहे हैं छः दशमलव छः तीन आया और इस संख्या को अगर हम राउंड ऑफ करेंगे तो ये संख्या सात हो जाएगी। राउंड ऑफ करने का तात्पर्य यह है कि दशमलव के बाद अगर पाँच के ऊपर की संख्या आती है तो हम उसको एक अगली संख्या में जोड़ देते हैं। इस तरह से राउंड करने के बाद संख्या सात आई। अब यहाँ पर आप राइट साइड में जो टेबल बनी है वंचित समूह की, तो आप यहाँ पर देखेंगे कुल योग सात, मतलब इस वर्ग से सात सदस्यों को सिलेक्ट करना है। इसी तरह से आप कमजोर वर्ग और इसी तरह से अन्य की सदस्य संख्या निकाल लीजिए। यहाँ पर ध्यान हमें ये देना है कि महिला और पुरुष दोनों का प्रतिनिधित्व पचास परसेंट का हो, यानी चौदह सदस्यों में से सात महिलाएं होना चाहिए और सात पुरुष होना चाहिए। एक और उदाहरण से हम आपको समझाते हैं। किसी शाला का इनरोलमेंट एक सौ बावन है, वंचित समूह की संख्या बहत्तर है, तो आप यहाँ पर बहत्तर बटे कुल नामांकन और इसमें गुणे चौदह कर देंगे तो यहाँ पर दशमलव सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री आ जाता है, जैसे आपने पिछली टेबल में देखा। और इसको राउंड ऑफ करेंगे तो ये संख्या सात हो जाती है। ए पी एस शाला की गणना यानी एक से आठ तक संचालित होने वाली शालाओं में कक्षा एक से पाँच का प्रतिनिधित्व आपको अलग निकालना है और छः से आठ का प्रतिनिधित्व आपको अलग निकालना है। कहने का तात्पर्य यह है कि कक्षा एक से पाँच के लिए सात सदस्य होंगे और छः से आठ के लिए भी सात सदस्य होंगे। इस इस तरह से कुल चौदह सदस्यों का चयन आपको करना है। सदस्यों के निर्वाचित हो जाने के बाद अध्यक्ष के निर्वाचन के लिए भी निर्देश दिए गए हैं। लिखा हुआ है कि शाला के प्रधान अध्यापक, वरिष्ठतम अध्यापक जो कि शाला प्रबंधन समिति के पदेन सचिव हैं, अध्यक्ष के निर्वाचन के लिए निर्वाचन अधिकारी होंगे। अध्यक्ष के निर्वाचन हेतु इच्छुक सदस्यों में से संलग्न परिशिष्ट सात अनुसार नामांकन पत्र प्राप्त किया जाएगा। यदि केवल एक ही नामांकन आता है तो सदस्य सचिव निर्विरोध निर्वाचन की घोषणा करेंगे। यदि एक से अधिक नामांकन आते हैं तो पर्ची पर नाम लिखवाकर चिन्हांकित कर गुप्त मतदान द्वारा निर्वाचन किया जाएगा। सर्वाधिक मत प्राप्त करने वाले प्रत्याशी को निर्वाचित घोषित किया जाएगा। अध्यक्ष निर्वाचन घोषणा की सूचना संलग्न परिशिष्ट आठ अनुसार की जाएगी। इसकी एक प्रति निर्वाचित घोषित अध्यक्ष को दी जाएगी और एक प्रति शाला के रिकॉर्ड में रखी जाएगी। निर्वाचन की प्रक्रिया का कार्य विवरण सदस्य सचिव द्वारा लिखा जाएगा और रिकॉर्ड के रूप में स्कूल में रखा जाएगा। इसी तरह से पत्र में उपाध्यक्ष के निर्वाचन के संबंध में भी निर्देश दिए गए हैं। पत्र के साथ कुछ परिशिष्ट भी संलग्न है, जैसे परिशिष्ट दो है शाला प्रबंधन समिति के निर्वाचन की बैठक की सूचना। परिशिष्ट तीन शाला प्रबंधन समिति में बच्चों के माता पिता अभिभावकों के निर्वाचन की सूचना। परिशिष्ट चार स्थानीय वार्ड के माननीय पार्षद पंच महोदय का शाला प्रबंधन समिति में मनोनयन हेतु सूचना पत्र। पांचवा शाला प्रबंधन समिति में एक महिला पार्षद पंच महोदय के मनोनयन किए जाने हेतु स्थानीय निकाय के माननीय महापौर अध्यक्ष सरपंच महोदय को प्रेषण हेतु पत्र प्रारूप। परिशिष्ट पांच आ स्थानीय निकाय के माननीय महापौर, अध्यक्ष, सरपंच महोदय द्वारा शाला प्रबंधन समिति में एक महिला पार्षद पंच महोदय का नामांकन प्रपत्र। परिशिष्ट छठवां कुछ इस तरह से है कि शाला के वरिष्ठतम महिला शिक्षक का नामांकन प्रपत्र। परिशिष्ट सात शाला प्रबंधन समिति के अध्यक्ष पद के लिए नाम निर्देशन हेतु प्रारूप। परिशिष्ट आठ शाला प्रबंधन समिति के अध्यक्ष निर्वाचन की घोषणा का प्रपत्र। परिशिष्ट नौ शाला प्रबंधन समिति के उपाध्यक्ष पद के लिए नाम निर्देशन हेतु प्रारूप। परिशिष्ट दस शाला प्रबंधन समिति के उपाध्यक्ष निर्वाचन की घोषणा का प्रपत्र। परिशिष्ट ग्यारह शाला प्रबंधन समिति के गठन की जानकारी। परिशिष्ट बारह जनशिक्षा केंद्रवार शाला प्रबंधन समिति के गठन की जानकारी पर आधारित प्रपत्र। परिशिष्ट तेरह विकासखंड स्तर पर शाला प्रबंधन समिति के गठन की जानकारी पर आधारित प्रपत्र। परिशिष्ट चौदह जिले स्तर पर शाला प्रबंधन समिति की गठन की जानकारी पर आधारित प्रपत्र। इस तरह से चौदह परिशिष्ट और पत्र का विस्तृत अध्ययन करने के बाद आपको किसी भी तरह का डाउट्स मन में नहीं रहेगा। फिर भी कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स पर आप ज़रूर लिखें। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.